I want to thank every Amazon customer, because you guys paid for all of this, and every Amazon employee thank you from the bottom of my heart. Amazon के फाउंडर जेफ बेजोस ने सोचा भी नहीं होगा कि उनके जीवन की सबसे एतिहासे की यात्रा के बाद एक ऐसा विवाद शुरू हो जाएगा जो दुनिया भर में उनकी और उनकी कमपनी की साख पर सवाल खड़ा कर सकता है. पहले सुनिए वो बयान जो अपनी अंत्रिक्ष बाद उनने विनमरता दिखाते हुए दिया था. लेकिन अमेजॉन के संस्थापक और दुनिया के सबसे अमीर शखस बेजोस का अपनी कमपनी के करमचारियों को इस अंदाज में धन्यवाद के एक लेवर यूनियन नेता को रास नहीं आया. उन्होंने बेजोस के इस बयान को शर्मनाग बताते हुए उन पर महमारी के दौरान करमचारियों का ख्याल न रखने और उनके सैलरी काटने का आरोप लगाया. In the middle of the pandemic, he even cut people's wages when he didn't need to. People are being forced to work in conditions where their health and safety is not being adequately protected. There is so much more Jeff Bezos should be doing for his employees and now to say that they're the ones who paid for his joyride is obscene. यही नहीं समाजी कारेकरता के तोर पर मश्शूर और डिमोक्रिटिक पार्टे की सांसद एलेक्जेंडरिया ओकासियो कार्टिस ने भी ट्वीट कर जेफ बेजोस पर निशाना साधा. हाँ, Amazon कर्मचारियों ने ही इसके लिए भुक्तान किया. कम तनक्वाह लेकर, यूनियन ने ठपकर और अमानवी यर तनावपून माहौल में काम करके और डिलेवरी ड्राइवर्स ने महामारी के दौर में भी बगयार हेल्थ इंशरेंस के काम करके और Amazon के ग्रहाकों ने अपने बाजार अधिकारों की कुर्बानी देकर, क्योंकि Amazon चोटे व्यापारों को चौपट कर दिया। क्योंकि प्राइवर्स ने प्राइवर्स